Redmi के laptop के बारे में तो पता ही होगा Redmi Book 14 बहुत जल इंडिया में लॉंच हो सकता है उसका BIS Certification हो था लेकिन अब Honor की तरफ से Magic Book का Certification हो चुका BIS पर मतलब इंडिया में Honor का भी laptop आ सकता है वो भी बहुत कम प्राइस पर और MIUI 12 जो है वो next month launch हो सकता है या फिर उसकी release date या फिर उसका trailer वगएरा कुछ ना कुछ आपको मिलने वारा है Redmi Note 9 series जो है वो 5G में launch होना वाली है चाइना में इंडिया में launch नहीं होगी शाओमी नहीं कह दिया थे कि हम launch नहीं करेंगे फिलाल 5G में तो वह भी 15,000 के नीचे आपको MediaTek का Diamond CD 800 processor के साथ आपको यह phone देखने को मिल सकता है और एक न्यूसर सबसे बड़ी वह यह है हमने launch करेंगे अपने एक store जिसमें आपको सस्ते प्राइस पर प्रोडेक्ट्स खली सकते हैं जो भी मैंने अभी रिवियू कर रहे है यह फोन हिट फोन वगरा फिटनेस में Bluetooth certification हो चुका था और उसके remote का भी Bluetooth certification हो चुका है बस lockdown हटने की देरी है और Realme TV आपके घर में होगा और me note 10 light का global का certification हो चुका है जो कि NBTC और BIS certification हो चुका है जिसके हमें असार है कि इंडिया में भी बहुत चल लाउंच हो सकता है आपको न्यूस पसंद आ रही है तो नीचे like करना और मुझे comment करके बता देना अभी इसकी न्यूस का मैं क्या नाम रखूं मैं confused हुँँज हूँ प्राइस बता रहा हूं में आपको इसमां फ्रेंट में आपको डूल पंच होल मिलता है वो मीडिया टैक का डामेंड़ सीडी 800 प्रोसेसर देखने को मिलता है वन प्लस एट प्रो की सारे स्पैसिफिकेशन लीग हो चुका है और डिसाइन भी लीग हो चुका है आपको स्क् आना मत भूलना टैक्ट रेंगे फटाफट न्यूस में